अब तक आपने काफिग डाइब के सी क्रियुज़ देखे होंगे. लेकिन कुछ उसे भी हैं जिनके बारें में कोई नहीं जानता होगा..ोशन में टोटल 228 450 स्पीसिज ऐसे हैं जिनके बारे में लोग जानते हैं लेकिन 2 million से भी ज्यादा sea creatures ऐसे हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता है जो sea creatures अंजान है वो deep sea में रहते हैं समुंदर की गहराई में रहने वाले creatures को बहुती extreme cold का सामना करना पड़ता है उसके सिवा deep sea में oxygen और sunlight भी बहुत कमाती है बिना oxygen और sunlight के किसी इनसान को समुंदर की गहराई में चाना काफी मुश्किल है जिस कारण deep sea में रहने वाले काफी creatures अंजान है आज के इस वीडियो में देखेंगे कुछ weird, unique दिखने वाले sea creatures लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से latest update पाने के लिए हमारी चानल the interesting fun facts को subscribe करना ना भूले pink sea through fantasia, pink sea through fantasia sea cucumber type का fish है scientist की team और underwater photographers ने सबसे पहले इस unique creature को discover किया था समुंदर की 8200 feet की depth में ये sea creature देखा गया था जैसे आप देख सकते हैं ये pink sea creature की body पूरी थरा transparent है इसी लिए इस creature की body के internal organs बाहर से clearly visible होते हैं उसके सिवा ये bio luminescent creature है यानि की pink sea fish light emit करता है जब ये अपने आपको danger है वो पता चलता है तब शिकारी से बचने के लिए light emit करता है feather star feather star बहुत ही अलग marine creature है काफी sea creatures ऐसे देखे होंगे चो swim करने के लिए fins का इस्तमाल करते हैं लेकिन ये feather star समुंदर की गहराई में घूमने के लिए अपने feathers का इस्तमाल करता है इस creature को shallow water में रहना पसंद है इसी लिए ये creature पानी के surface से 9 km नीचे रहता है grand roger jellyfish इस jellyfish के नाम का मतलब होता है big red जो इसकी ruby colored gigantic body को perfectly describe करता है ये large jellyfish 1 meter 3 feet diameter में grow होता है ये fish stinking tentacles के बदले 4-7 fleshy feeding arms से अपना food capture करते है dumbo octopus octopus के total 300 जातिया है उसमें से ये एक type का octopus है इस octopus flapping ears की वज़े से इसे dumbo octopus ऐसा नाम मिला है dumbo octopus deep ocean में 13,100 feet की गहराई में रहते है सभी जातियों के octopus में से dumbo octopus सबसे ज्यादा गहराई में रहने वाला creature है dumbo octopus समुंतर की गहराई में extreme cold temperature में रहते है leafy sea dragon sea creatures में कितने unique creatures हो सकते हैं ये कहना मुश्किल है जैसे ये leafy sea dragon fish देखने में leaf और थोड़ा sea horse जैसा दिखता है leafy sea dragon fish बहुत धीरे swim करती है जिस कारण वो अपने आपको शिकारी से बचने के लिए समुंतर के camouflage में depend करते हैं ये fish के size कम से कम 30 cm long रहती है तो इस video में हमने सबसे अलग sea creatures देखे ये ऐसे creatures हैं जो समुंतर की बहुत गहराए में रहते हैं इसलिए बहुत कम लोग इन creatures के बारे में जानते हैं अगले video में हम ऐसे ही कुछ और unique creatures के बारे में जानेंगे और अगर आप सबको हमारा ये video पसंद आया होगा तो इसलिए like, share and comment सरूर करें और अगले video तक के लिए अलविदा दोस्तो तन्यवाद